साथ यो बुंदेल खंड ने मा भारती के गवरोगान की एक मजबूत परंपरा स्थापित की है आज भी यहां के अनेग सपूत मा भारती की रक्षा में जुटे हुए है आज मैं अभी हेलिकॉप्टर से आया मुझे ऐसे ही एक भी जवान को नमस्ते करने का मोका मिला उद्ग को प्रणाम करने का मोका मिला वो कतार में खड़े थे वो मेरा स्वाकश करने आये थे आपको पता है जब पार्लामेंट पर हमला हुआ था तो इसी धर्ती के उस संतान ने खे गेव कोलिया जेली थी भाई ऐसी ये धर्ती है हमारे सपूत आतंकियों को घर में गुश कर मार रहे है मारना जग नहीं मारना चाहिए ठिक किया ना मोदी सही कर रहा है ना आप खुश है ना सच मिजमक खुश है दिल से खुश है मोदी सही कर रहा है ना और ज्यादा करो आम मुझे बताईए आतंकि वाद देश से कतम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए खतम होना चेक नहीं होना चाहिए भाई यो बहनो आम मुझे बताईए आज अखभारों में चर्चा में कई लोग नए कपड़े सिला करके बैठे हैं नए ने कपड़े ला करके बैठे हैं बढ़िया बढ़िया फैसन डिजाइन ओर से कपड़े बनवाए हैं जो आठ सीट लड़ रहे हैं वो भी सोच रहे हैं कि वो प्रदान मंत्री बनेंगे जो 20 सीट लड़ रहे हैं वो भी सोच रहे हैं प्रधान मंत्री बनेंगे जो 40 सीट लड़ रहे हैं वो भी सोच रहे हैं प्रधान मंत्री बनेंगे यह जितने चहरे प्रधान मंत्री के लिए दावा करने वालों के है वो चहरे आपको याद है इनके नाम याद है सबसे जादा सीटों पर लड़े वाली बाजपा मेरा नाम बता रही है और करना तक में आठीटे लड़े वाली भी बता रहे हैं वो प्रजानमती होंगे इतने चेहरे हैं दोस्तों अब सब कुछ आपके सामने है आप इमानदारी शे बताएगे जवाब देना हैं जुटा नहीं देना और सही जवाब देंगे सही देंगे जवाब मैं सब को फूच रहा हूँ जो पीछे वाले हैं सही जवाब देंगे देखिए मोधी को खुश करने के लिए जवाब मत देना इम मिडिया वालों को खुश करने के लिए जवाब मत देना जो बोलेंगे सच बोलेंगे पका पका आप मुझे बताएए ये जितने चहरे है जो प्रधान मत्री की कतार में खड़े है कौन है जो आतंगवाद मिटा सकत सही बताईए कौन कर सकता है आपको पक्का भरोजा है भाई यो बैनों अकेला मोदी नहीं कर सकता है आतंगबाद का खातमा आपके एक वोट से होने वाला है